Europe की एक ऐसी ज़बरदस्त scholarship है जिसका शुमार Europe की तीन टॉप बेस्ट scholarship में इसका ज़रूर होता है और इसके थ्रू आपको दो सालों के लिए 49,000 यूरोज़ मिलते हैं, जो कि अगर पाकिस्तानी करेंसी में देखा जाए तो 1.5 करोड़ हैं और ये बहुत ज़्यादा अमाउंट है अगर आप किसी भी इसको scholarship के साथ कंपेयर किया जाए। इसके इसमें आपके शामिल होती हैं लिविंग एक्सपेंसेस, इसमें आपकी शामिल होती है रीलोकेशन एक्सपेंसेस और एजुकेशनल एक्सपेंसेस। अगर मैं आपको बताऊं तो इस scholarship में जो अब आपको अमाउंट मिल रही होती है तो उसमें आपके तकरीबन 18,000 यूरोज़ आपके एजुकेशनल एक्सपेंसेस होते हैं, जो कि आपकी एजुकेशन पे लग रहे होते हैं, आपकी ट्यूशन फ़ीस वगैरह होती है। और आपको 31,000 यूरोज़ जो हैं वो मिलते हैं, जो कि तकरीबन 1.2 करोड़ हैं और यानी एक करोड़ बीस लाख पाकिस्तानी रुपीस, जो कि आपको लिविंग एक्सपेंसेस के लिए मिल रहे होते हैं। लाइक आपको अपने ख़र्चे पूरे करने के लिए, रहने सहने के लिए, उसके अलावा आपका एयर फेयर जो टिकट होता है उसको you know cover करने के लिए, वीज़ा कॉस्ट को कवर करने के लिए। तो ये तकरीबन fully funded scholarship है जो कि आपको मिल रही होती है। और मैं आपको एक सबसे अच्छी बात बताऊं, सबसे इंटरेस्टिंग बात बताऊं कि अगर आप पाकिस्तानी हैं तो आपको ये मालूम होना चाहिए कि हर साल पाकिस्तानियों को ये scholarship सबसे ज़्यादा अलॉट होती है as compare to any one any other nationality in the world. और एक अच्छी बात मैं आपको ये बताऊं कि मैं ख़ुद इस scholarship के थ्रू फ्रांस आया, Europe आया। और एक चीज़ मैं आपको एक और बताऊं, बहुत ज़रूरी है कि इस scholarship के थ्रू आप एटलीस्ट दो European countries में पढ़ते हैं। तो फॉर एग्जांपल मैंने इटली में एजुकेशन हासिल की, फिर मैं फ़्रांस आया और फ़्रांस में अपनी एजुकेशन को कंप्लीट किया। तो दो एटलीस्ट होती हैं और दो से ज़्यादा में भी आप पढ़ सकते हैं। इसके बारे में आपको डिटेल से बताऊंगा कि ये किस तरह सिचुएशन काम करती है। लेकिन अगर आपका इंटरेस्ट है और आप इस scholarship के बारे में जानना चाहते हैं, और तकरीबन बहुत ज़्यादा बच्चे इस scholarship के लिए सिलेक्ट होते हैं, हर साल तकरीबन 190 से 200 बच्चे scholarship के थ्रू Europe आते हैं। अगर आप भी इसमें से एक बनना चाहते हैं तो इस video को देखते रहें ताकि मैं आपके साथ डिटेल शेयर करूं और साथ साथ मैं आपको बताऊं कि आपने इस scholarship को हासिल कैसे करना है। So let's start this video now. और सबसे पहले मैं आपको ये बता दूं कि भाई ये scholarship ऑलरेडी ओपन है, इसकी डेट ओपन हो चुकी है और आप इस scholarship के लिए ऑलरेडी अप्लाई कर सकते हैं। और multiple फील्ड्स के लिए ये scholarship अवेलेबल है। तो अगर आपका मेडिकल से बिलोंग करते हैं, इंजीनियरिंग से बिलोंग करते हैं, कॉमर्स से बिलोंग करते हैं, बिजनेस से बिलोंग करते हैं, लॉ से बिलोंग करते हैं, कोई भी फील्ड आपकी है, ह्यूमैनिटीज़, लिटरेचर, आपको हर फील्ड से कोई ना कोई ऐसी स्पेशलिटी है जो कि मिल जाएगी जिसके लिए आप अप्लाई कर सकेंगे। सो, इंतज़ार किस चीज़ का है, आप इस video को देखें और हम इस video का आगाज़ करते हैं। तो सबसे पहले अगर मैं आपको बता दूं, ये scholarship जिसका मैं आपके साथ जिक्र कर रहा हूँ, इसे कहते हैं Erasmus Mundus scholarship. हाँ, शायद आपको इस scholarship के बारे में ऑलरेडी पता हो, शायद आपने कहीं से सुना हो कि यार इसके लिए अप्लाई करना है, लेकिन आज मैं आपको डिटेल से बताऊंगा कि इस scholarship को ना सिर्फ अच्छे तरीके से कैसे अप्लाई करना है, बल्कि आपने किस तरह मेक श्योर करना है कि आपको ये scholarship मिल सके। तो चलें, अगर सबसे पहले जिक्र किया जाए कि ये scholarship है क्या, ये किसकी तरफ से अलॉट होती है, कौन-कौन से कंट्रीज़ में आप जा सकते हो और आपको कितनी अमाउंट मिलती है, जो कि मैंने आपको थोड़ा सा इनिशियली भी बता दिया, लेकिन मैं आज आपको भी थोड़ा सा डिटेल से बताता हूँ।
तो सबसे पहले आपको ये मालूम होना चाहिए कि ये जो scholarship है ये European यूनियन की तरफ से मिलती है। तो अगर आपका European यूनियन scholarship दे रहा है तो आपको मालूम होना चाहिए कि भाई इसमें वीज़ा रिजेक्शन रेशो नहीं होती, आपकी ऑलमोस्ट हंड्रेड परसेंट वीज़ा आपका लग रहा होता है। इवन अगर आपका कोई मिसहैप हो जाए, फॉर एग्जांपल आपका कोई पुलिस केस बन जाए, कोई एफ I R बन जाए या कोई और चीज़ हो जाए तो वो अलग चीज़ है, लेकिन नॉर्मल सरकमटांसेस में वीज़ा हर बच्चे का लग जाता है इस scholarship के थ्रू। किसी किसी का कोई अगर इशू आता है तो वो भी आपका जो है European यूनियन हेल्प करता है रिजोल्व करने में। तो आपको मालूम होना चाहिए कि ये जो scholarship है European यूनियन की तरफ से मिलती है और European यूनियन आपको स्पॉन्सर कर रहा होता है, वही आपका ये पूरा केस हैंडल कर रहा होता है। कितने बच्चों को ये scholarship मिलती है पूरे साल में? ये तकरीबन scholarship जो मिल रही होती है वो तकरीबन पच्चीस सौ बच्चों को मिलती है all across the world. All across the world ये scholarship तकरीबन पच्चीस सौ बच्चे हासिल कर रहे होते हैं, जिसमें टॉप जो नंबर है वो पाकिस्तानीज़ का है। हर साल पाकिस्तानी तकरीबन एक सौ नब्बे से दो सौ बच्चे ऐसे हैं जो कि टॉप रैंकिंग में आते हैं, यानी सबसे ज़्यादा बच्चे इन पाकिस्तान से बिलोंग करते हैं जो कि इस scholarship को हासिल कर रहे होते हैं। तो पाकिस्तानीज़ ही टॉप लिस्ट में हैं तकरीबन पिछले दो तीन सालों से, जो कि हाईएस्ट नंबर ऑफ ये scholarship ले रहे हैं। अब इसके बाद बात की जाए कि भाई कितने मुल्कों में आपने पढ़ना है, कितनी कंट्रीज़ में आपने पढ़ना है, तो भाई Erasmus Mundus scholarship के थ्रू जब आप आते हैं तो आप एटलीस्ट दो मुल्कों में सबक पढ़ रहे होते हैं, दो मुल्कों में अपनी एजुकेशन को हासिल कर रहे होते हैं। फॉर एग्जांपल अगर मैं आपको बताऊं, मैंने पहला सेमेस्टर इटली में गुजारा और उसके बाद फिर मैं दूसरे सेमेस्टर से फ़्रांस आया और मैंने अपने पूरे यानी डेढ़ साल यहाँ पे कंप्लीट किया अपना मास्टर्स। तो आप लोग भी एटलीस्ट दो मुल्कों में करेंगे। कुछ लोगों का तीन कंट्रीज़ में होता है और कुछ लोगों का फोर कंट्रीज़ में भी वन होता है। एटलीस्ट दो मुल्क हैं और मैक्सिमम आपके तीन या चार कंट्रीज़ होते हैं जिसमें आपको जाना होता है और आपको रीलोकेट होना होता है। क्या जो European यूनियन है वो रीलोकेशन की कॉस्ट को कवर करता है? अब मैं इसकी फाइनेंसेस के ऊपर बात की जाए तो मैं आपको बताता चलूँ कि ये अमाउंट इतनी ज़्यादा होती है कि आप ईज़िली अपनी रीलोकेशन कॉस्ट को कवर कर सकते हैं। तो अगर सबसे अगर मैं बताऊं तो दो टाइप्स होती हैं, कुछ प्रोग्राम्स ओल्ड फंडिंग पैटर्न पे काम कर रहे हैं और कुछ प्रोग्राम्स जो हैं वो नए फंडिंग पैटर्न पे काम कर रहे होते हैं। सो अगर आपको बता दूँ चलूँ कि भाई कुछ प्रोग्राम्स जो हैं जो कि पुराने हैं, जिस प्रोग्राम के थ्रू मैं भी आया था, तो इसके थ्रू आपको मंथली बेसिस पर जो मैंने आपको इनिशियली बताई थी थर्टी वन थाउजेंड यूरोज़ जो कि लिविंग एक्सपेंस के लिए मिल रहा होता है, और एटीन थाउजेंड यूरोज़ जो आपका एजुकेशनल एक्सपेंस है। तो अगर लिविंग एक्सपेंस का बताऊं तो आपको हर महीने थाउजेंड यूरोज़ मिलते हैं इस कैटेगरी वन के थ्रू। सो हर महीने आपको हज़ार यूरो मिल रहे होंगे, तो दो सालों के लिए ट्वेंटी फोर थाउजेंड यूरोज़ बन गए, ठीक है। और उसके अलावा जो आपको एक्स्ट्रा अमाउंट मिलती है जो कि सेवन थाउजेंड यूरोज़ है, वो आपकी रीलोकेशन कॉस्ट होती है, यानी आपने अपनी कंट्री से आए, आपका air fare ticket, visa cost, उसके अलावा let's say आप इस इटली में आए और उसके बाद फिर आप किसी और मुल्क जा रहे हैं तो उसकी सारी रीलोकेशन कॉस्ट वगैरह ये आपकी कवर कर रहे होते हैं। तो आपको एक्स्ट्रा फाइव थाउजेंड से सेवन थाउजेंड रुपीज़ सॉरी फाइव थाउजेंड से सेवन थाउजेंड यूरोज़ आपको मिल रहे होते हैं, जो कि बहुत ही एक अच्छी डिसेंट अमाउंट है रीलोकेशन के लिए। इसके अलावा जब दूसरी कैटेगरी की बात की जाए तो उसमें आपको सेपरेटली तो कोई अमाउंट नहीं देते, लेकिन वो इंस्टेड ऑफ आपको थाउजेंड यूरोज़ देने के वो आपको फोर्टीन हंड्रेड यूरोज़ देते हैं हर मंथ आपकी सारी कॉस्ट कवर करने के लिए। सो, वो आपको कोई एक्स्ट्रा सेपरेटली रिलोकेशन कॉस्ट नहीं देते, बट वो आपको extra four hundred euros every month दे रहे होते हैं, जो कि आपकी हेल्प कर रहा होता है। सो, आपको पता लग गया होगा कि ये बहुत ही ज़बरदस्त scholarship है और आपके बड़े ही अच्छे चांसेस हैं अगर आप इसको हासिल करना चाहते हैं। अब इसके बाद अगर बात की जाए कि भाई कौन-कौन लोग इसके लिए एलिजिबल हैं जो कि इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं, तो आपको मैं अगर बताता चलूँ तो ये scholarship सिर्फ मास्टर्स के लिए एप्लीकेबल है और मास्टर्स वाले ही इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। सो अगर आप बैचलर्स के चौथे साल में हैं, लाइक आपका अभी बैचलर्स कंप्लीट नहीं हुआ तो तब आप अप्लाई कर सकते हैं। अगर आपका बैचलर्स कंप्लीट हो चुका है, आपका गैप ईयर है, आप तब भी अप्लाई कर सकते हैं। आप मास्टर्स आपने ऑलरेडी स्टार्ट किया हुआ है कोई और आप फिर अप्लाई करना चाहते हैं डबल मास्टर्स के लिए, तो फिर भी आप अप्लाई कर सकते हैं। तो आप किसी भी कैटेगरी से बिलोंग करते हैं, आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। और इसके साथ साथ अगर आपको बताऊं तो आइल्स डिपेंड करता है बहुत से प्रोग्राम्स के लिए, हर प्रोग्राम का डिफरेंट क्राइटेरिया है। कुछ प्रोग्राम जो होते हैं वो आपकी लैंग्वेज प्रोफिशिएंसी सर्टिफिकेट आपसे मांग रहे होते हैं और कुछ प्रोग्राम्स आपसे आइल्स मांग रहे होते हैं। तो कोई जनरल आपको पैटर्न नहीं बता सकता कि क्या आइल्स ज़रूरी है कि नहीं है, लेकिन always I recommend IELTS for this scholarship. IELTS बहुत अहमियत रखता है, अगर आपका अच्छा बैंड आया तो आपकी scholarship के चांसेस बहुत ज़्यादा बढ़ जाते हैं। तो ये आपको मालूम होना चाहिए। अब मैं आपको इसके बाद बताऊंगा कि आपने प्रोग्राम्स वगैरह किस तरह देखने हैं, बट मैं आपको एक जनरली सारी सिचुएशन आपको समराइज़ करके बता रहा हूँ ताकि आपको एक आइडिया हो जाए, आपका एक माइंडसेट बन जाए। और इसके साथ मैं आपको बताता चलूँ कि आपके कोई प्रोग्राम लिमिट्स नहीं है, नंबर ऑफ प्रोग्राम जिसके अंदर आप अप्लाई कर सकते हैं। पहले कुछ सालों पहले तक लिमिट थी कि आप सिर्फ तीन प्रोग्राम्स के थ्रू अप्लाई कर सकते हैं Erasmus Mundus scholarship के लिए, लेकिन वो जो लिमिट है वो अब ख़त्म हो चुकी है और आप अनलिमिटेड नंबर ऑफ़ प्रोग्राम्स में अप्लाई कर सकते हैं, जिसमें आपकी मर्ज़ी है कि आप कौन से प्रोग्राम में अप्लाई करना चाहते हैं। बेशक चार हों, पाँच हो, छः हों, वो आप पे डिपेंड करता है और आपके रेलिवेंट प्रोग्राम्स पे डिपेंड करता है। इसके साथ साथ कोई एज लिमिट नहीं है, तो अगर आपकी एज 25 है, 26 है, 28 है तो आप इस scholarship के लिए अप्लाई कर सकते हैं और अपनी लक को आजमा सकते हैं, क्योंकि काफ़ी लोगों को ये scholarship, इवन तो मेरे प्रोग्राम में भी इतने बच्चे थे कि जिनकी एज अराउंड थर्टी थी, उनको भी ये scholarship ईज़िली मिल गई थी। तो आप इसको देख सकते हैं, इसके लिए तो कोई ऐसा मसला नहीं होगा, अनलाइक काफ़ी अदर scholarship जिसके लिए आपकी एज लिमिट वगैरह होती है। इसके अलावा अगर मैं आपको बताता चलूँ कि अगर आप लोग इस scholarship के लिए अप्लाई करते हैं तो ज़रूरी नहीं है कि आपको ये scholarship अलॉट हो। काफ़ी लोगों को ये होता है कि सिर्फ वो प्रोग्राम में एडमिशन हो जाता है। तो क्या होता है कि आप इस scholarship के लिए सेपरेटली अप्लाई नहीं करते, आप प्रोग्राम्स में ही अप्लाई करते हैं और वो प्रोग्राम में आपको सेलेक्ट करते हैं। अगर आपकी टॉप रैंकिंग में आता है तो वो आपको scholarship अलॉट कर देते हैं, लेकिन अगर आपका टॉप रैंकिंग में नहीं आता तो वो फिर आपको scholarship अलॉट नहीं करते, लेकिन आपका प्रोग्राम में एडमिशन हो जाता है। तो let's say अगर आपने इस प्रोग्राम्स में अप्लाई किया Erasmus Mundus के और आपका एडमिशन जो है वो नहीं हुआ, आपका एडमिशन हो गया बट आपको scholarship नहीं मिली, तो आप अपने सेल्फ फाइनेंस बेसिस पर भी इस प्रोग्राम्स के लिए आ सकते हैं। और यहाँ पे multiple countries में आप जो भी आपको अलॉट होती हैं वो आप सेलेक्ट नहीं करते, वो प्रोग्राम की तरफ से आपको अलॉट हो रही होती हैं। आप कभी कभार प्रेफरेंसेस देते हैं तो आप अपनी एजुकेशन को परस्यू कर सकते हैं। तो अगर आपको scholarship नहीं भी मिलती, लेकिन अनफॉर्चुनेटली वो काफ़ी एक्सपेंसिव हो जाता है, क्योंकि मैंने आपको बताया जो एजुकेशनल कॉस्ट है वो तकरीबन 18,000 यूरोज़ है for two years of programme, तो वो कभी कभार काफ़ी ज़्यादा हो जाती हैं कुछ लोगों के लिए। तो अगर अब बात की जाए कि आपने किस तरह कौन सी वेबसाइट पर अपने प्रोग्राम्स देखने हैं, वो मैं अब आपके साथ शेयर करता हूँ कि आपने प्रोग्राम्स की डिटेल्स को किस तरह फाइंड करना है, कौन सी वेबसाइट के थ्रू आपने ये सारी डिटेल्स वगैरह चेक करनी है। तो अगर मैं आपके साथ अब स्क्रीन शेयर करूँ, तो अगर आप मेरी स्क्रीन शेयर को देखें तो आपने क्या करना है कि आपने गूगल पे जाके लिख लेना है और आपने लिखना है कि कैटालॉग Erasmus Mundus scholarship, ठीक है। यहाँ पे अगर आप देखें कैटालॉग Erasmus Mundus, ठीक है, तो आपके सामने इस तरह की वेबसाइट ओपन हो जाएगी जिसके अंदर multiple प्रोग्राम्स हैं और इसके अंदर अगर आप देखें तो 189 प्रोग्राम्स हैं जिसके अंदर आप अप्लाई कर सकते हैं। अब 189 प्रोग्राम्स काफ़ी अच्छे खासे प्रोग्राम्स हैं। Let's say अगर आपकी कोई भी प्रो लाइक कीवर्ड्स अगर आप डाल लें, आप अपने रेलिवेंट प्रोग्राम्स देखना चाहें, अगर मैं आपको बायो दिखा दूँ, अगर बायो के ऊपर हम सर्च करें तो यहाँ पे अगर बायो मैं लिखता हूँ तो बायो से रिलेटेड जो भी आपके कीवर्ड्स से रिलेटेड प्रोग्राम्स होंगे तो वो इसको शो कर रहा होगा। और मैं इसको अगर सर्च करता हूँ तो मेरे सामने 17 प्रोग्राम्स हैं जो कि अवेलेबल हैं scholarship के लिए, ठीक है। अब 17 प्रोग्राम्स जो हैं वो अवेलेबल हैं, लेकिन ज़रूरी नहीं है कि सारे प्रोग्राम्स जो हैं वो फंडेड हो। मैं अब आपको बताऊंगा कि आपने किस तरह देखना है कौन सा प्रोग्राम फंडेड है और कौन सा प्रोग्राम फंडेड नहीं है। तो अगर मैं इसके ऊपर सर्च करूँ, ये एक प्रोग्राम मैंने ओपन कर लिया कोई रैंडमली, अगर आप इसको देखेंगे तो यहाँ पे लिखा होगा स्टार्ट डेट और एंड डेट। स्टार्ट डेट का मतलब है कि ये प्रोग्राम कब स्टार्ट हुआ है, एंड डेट का मतलब है कि ये प्रोग्राम कब एंड होगा। तो इसका मतलब है कि इसके पास अभी फंडिंग मौजूद है ईयू ग्रांट, तो आप इसके अंदर अप्लाई करेंगे तो आपको scholarship मिलेगी। Let's say अगर आप जो है कुछ प्रोग्राम्स जो हैं वो अभी 2024 है और वो अप्लाई कर रहे हैं, तो क्या वो आपको दो सालों के लिए फंडिंग मिलेगी? बिल्कुल आपको दो सालों के लिए फंडिंग मिलेगी। अगर ये एंड डेट जो है वो आप अप्लाई करने वाली डेट से ज़्यादा है यानी आगे है तो आपको डेफिनेटली scholarship मिलेगी अगले दो सालों के लिए, ठीक है। तो ऐसा नहीं होगा कि आप अभी 2024 में अप्लाई कर रहे हैं तो वो scholarship एंड हो गई, नहीं, वो 2025 में जो अप्लाई करेगा उसको वो scholarship नहीं मिलेगी। सो अगर ये डेडलाइन पास नहीं हुई तो आप scholarship के लिए डेफिनेटली अप्लाई कर सकते हैं। अब इसके ऊपर वो आपको समरी और सारे प्रोग्राम्स बता रहा होगा कि कि इस, इस समरी क्या है, प्रोग्राम में क्या क्या पढ़ेंगे। इसके अलावा पार्टनर यूनिवर्सिटीज़ वो होती हैं जिसके अंदर आप जाके पढ़ रहे होते हैं। जो मैंने आपको बताया था एटलीस्ट टू कंट्रीज़ होता है तो वो इसकी बेसिस पे होता है। और आप देखते हैं कि इस इसके अंदर ही कोई दो एटलीस्ट यूनिवर्सिटीज़ होंगी जिसके अंदर आप पढ़ रहे होंगे, कुछ के अंदर तीन होती हैं, कुछ के अंदर चार होती हैं, ठीक है। तो वो वेरी करता है। और ये अब यहाँ पे चार हैं, लेकिन ज़रूरी नहीं है कि आप चारों मुल्कों में ही पढ़ रहे हों, आपको वो प्रोग्राम वाले अलॉट करेंगे और आप जब अपना मोटिवेशन लेटर लिख रहे होंगे तो उसमें आप प्रेफरेंस भी शो कर सकते हैं। अब इसके ऊपर अगर आपने ये चीज़ देख ली, ये आपको इन्फॉर्मेशन मिलेगी।
अब इसके ऊपर आप यहाँ पे जाके जब इस प्रोग्राम के ऊपर क्लिक करेंगे यहाँ पे, तो जैसे ही आप इस के ऊपर क्लिक करेंगे और आप होस्ट यूनिवर्सिटी के ऊपर जाएंगे तो वहाँ पे आपको सारी डिटेल्स जो है बकाया वो मिल रही होगी। सो अगर आप इसको सर्च करें तो आपको नेविगेट करना पड़ेगा। ये हर प्रोग्राम की जो वेबसाइट है वो डिफरेंट होगी, तो आपने हर प्रोग्राम के लिए डिफरेंटली अप्लाई करना है और आप एक ही होस्ट यूनिवर्सिटी के ऊपर अप्लाई कर रहे होंगे जिसका लिंक यहाँ पे आपको मौजूद होगा या कहीं यहीं पे भी आपको मौजूद हो सकता है। कुछ यूनिवर्सिटीज़ का लिंक जो है वो यहाँ पे मौजूद होगा, अलहदा सेपरेट पोर्टल बना हुआ है और कुछ का जो है आप यूनिवर्सिटीज़ के थ्रू अप्लाई कर रहे होंगे। सो हर प्रोग्राम जो है वो डिफरेंट होगा, उसका तरीका डिफरेंट होगा अप्लाई करने का। बस मैं आपको एक आइडिया दे रहा हूँ। सो यहाँ पे जब आप देखेंगे तो यहाँ पे let's say अगर आपने प्रोग्राम की डिटेल देखनी है मज़ीद तो यहाँ पे आप चेक द लिस्ट करेंगे तो आपको जो Erasmus Mundus के प्रोग्राम हैं जो आपका है या आपका नहीं है तो आप देख सकते हैं इसके अंदर Erasmus Mundus। तो let's say अगर मैं ये प्लांट वाला देखूँ तो यहाँ पे आप देखें यहाँ पे scholarship भी है, थर्टी ओपनिंग्स हैं, तीस पोजीशंस अवेलेबल हैं, ठीक है। यहाँ पे कुछ इन्फॉर्मेशन दी हुई है जो कि आप देख सकते हैं। आपको मज़ीद इन्फॉर्मेशन चाहिए तो वो आप इनको ईमेल कर सकते हैं, वो आपको इस सारी इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड कर देंगे। Let's say अगर मैं प्लांट हेल्थ के ऊपर देखता हूँ तो ये मुझे डिटेल से सारी इन्फॉर्मेशन दे रहे होंगे कि भाई क्या क्या आपकी स्पेशलाइजेशन है जो कि हमारा प्रोग्राम था और कौन कौन सी यूनिवर्सिटीज़ में पढ़ रहे होंगे और multiple इन्फॉर्मेशन है। अब यहाँ पे आपको सारी इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी उस प्रोग्राम के थ्रू जिसके लिए आप अप्लाई कर रहे हैं। इसके साथ साथ अगर आपने अब क्या करना है कि let's say इसके अंदर अप्लाई कैसे करना है तो वो आप यूनिवर्सिटी के जो जनरल एडमिशन साइट होती है जिस तरह अप्लाई करने का होता है तो आपको वो एक्सप्लिसिटली कहीं ना कहीं पे नज़र आ रहा होगा। तो यहाँ पे आप देखें, यहाँ पे चूज़ स्टडीज़ करेंगे, ठीक है, check scholarship, make registration and pre registration. तो अगर हम यह डायरेक्टली उस पर जाते हैं गो टू रजिस्ट्रेशन पे, तो ये आपको स्टेप बाय स्टेप सारी इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड कर रहा होगा कि आपने किस तरह करना है। सो प्री रजिस्ट्रेशन करनी है तो गो टू एप्लीकेशन जाएंगे, तो यहाँ पे फिर आप अपना अकाउंट बनाएंगे और यहाँ पे फिर आप अपना जो प्रोसेस है वो स्टार्ट करेंगे। सो यहाँ पे अगर मैं यहाँ बताऊँ तो let's say admission, तो एडमिशन के ऊपर हम क्लिक करें। सो यहाँ पे अगर आप देखें प्री इनरोलमेंट फ़ेज़ वन, आपको टाइमलाइन भी बताई हुई है कि भाई नवंबर से आप फरवरी तक अप्लाई कर सकते हैं। इस प्रोग्राम की जो टाइमलाइन है तो वो एडमिशन्स की टाइमलाइन है, प्रोग्राम की टाइमलाइन डिफ़र कर सकती है, लेकिन जनरली ये यहाँ पे अगर मैं आपको Erasmus Mundus का बताऊँ तो वो अक्टूबर, सितंबर अक्टूबर से स्टार्ट होके ये जनवरी फरवरी तक जा सकती है और हर प्रोग्राम की डिफरेंट टाइमलाइन होगी। तो आपने माइंड में रख लेना है कि किसी जनरलाइज कोई इन्फॉर्मेशन नहीं मिलेगी आपको। सो यहाँ पे अगर मैं आपको बताऊँ तो प्री इनरोलमेंट रिक्वेस्ट के ऊपर आप क्लिक करें, इस तरह आप अकाउंट बनाएंगे और यहाँ पे वो सारी आपको इन्फॉर्मेशन जो है वो प्रोवाइड कर रहे होंगे। सो यहाँ पे इस तरह का मज़ीद इन्फॉर्मेशन अगर आपको चाहिए कि किस तरह इनरोल करना है तो आप ये व्हाट्सएप पे इनको यहाँ पे मैसेज भी कर सकते हैं, लेकिन टू बी ऑनेस्ट सही तरीके से मैसेज कीजिएगा, ऐसा ना हो कि आप कोई गलत तरीके से कर रहे हो। लाइक एक प्रोफेशनल आपके एक मैसेज होना चाहिए, या फिर आप इनको ईमेल भी कर सकते हैं। सो जनरली आपने जिस तरह प्रोग्राम के लिए स्पेसिफिकली हर प्रोग्राम के लिए सेपरेटली अप्लाई कर रहे होंगे, अगर मैं आपको सिंपली एक और प्रोग्राम की इन्फॉर्मेशन निकाल दूँ, सो let's say अगर मैं इसके ऊपर सस्टेनेबल फॉरेस्ट के ऊपर मैं अगर आपको दिखाऊं तो यहाँ पे अगर आप देखें तो इसकी टाइमलाइन वही है और इसका तरीका क्या होगा, इसका डिफरेंट होगा फॉर श्योर। तो अगर आप इसको देखें, यहाँ पे मैं इसको इंग्लिश में कन्वर्ट करता हूँ, एक्सेप्ट ऑल, तो यहाँ पे आपको बिल्कुल डिफरेंट इन्फॉर्मेशन मिल रही होगी। अब आपको किस तरह करना है अप्लाई, बिल्कुल इसको नेविगेट करना है एप्लीकेशन को कि यार इसकी एडमिशन प्रोसेस कहाँ पे है। सो, जैसे अब आपको बिकम अ स्टूडेंट के ऊपर मैं लेट्स से क्लिक करता हूँ, जैसे आपको बिल्कुल ऐसे ही मुझे भी नेविगेट करना होगा, मुझे भी वेबसाइट को समझना होगा, क्योंकि इसका सिंपल कोई एक पोर्टल नहीं है। जैसे एतुदिए फ्रांस, हमारा फ्रांस का पोर्टल था, उसके ऊपर सिंपली हम इंफॉर्मेशन पुट कर देते हैं, नहीं, यहाँ पे आपको समझना होगा, ठीक है। और यहाँ पे मास्टर्स प्रोग्राम के लिए कैंडिडेट है, तो यहाँ पे अगर आपको अपना प्रोग्राम सेलेक्ट करना है, जैसे कि हमारा प्रोग्राम जो था फर्स्ट ऑफ ऑल ये सस्टेनेबल फॉरेस्ट था, तो सबसे पहले आप अपना लेट्स से प्रोग्राम सेलेक्ट करें। तो यहाँ पे अगर फॉरेस्ट, यहाँ पे देखें ये फॉरेस्ट आ गया और यहाँ पे हमारा ये प्रोग्राम है जिसके अंदर हमने देखा था Erasmus Mundus की कि इसकी scholarship अवेलेबल है, तो इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। इंग्लिश में एजुकेशन है और यहाँ पे अगर मैं इसको क्लिक करूँ मज़ीद इन्फॉर्मेशन के लिए, तो यहाँ पे अगर आप देखें तो ये कह रहा है कि the call for application for this 2024 has been close, the new call will for 2025 will be open November, ठीक है। वो कह रहा है कि ओपन होगा नवंबर for non EU applicant. So आपका यानी अगले महीने में इस प्रोग्राम के थ्रू एप्लीकेशन जो है वो आपकी ओपन हो रही होंगी, तो आप इसके अंदर अप्लाई कर सकते हैं अगर आप नॉन ईयू हैं, और अगर आप ईयू हैं तो वो फिर आप जनवरी में आप अप्लाई कर पाएंगे। तो यहाँ पे वो आपको सारी इन्फॉर्मेशन जो है वो अप्लाई करने की भी बता रहा होगा। सो ये मैंने आपको बताने का मकसद ये था कि आपने इस तरह प्रोग्राम ढूंढने हैं और हर प्रोग्राम को जो है उसकी टाइमलाइन डिफरेंट है, डेट डिफरेंट है, अप्लाई करने का तरीका डिफरेंट है। तो आपने जितने प्रोग्राम सेलेक्ट किए हैं तो हर प्रोग्राम के लिए आप सेपरेटली आपको अप्लाई करना होगा। So this is how this program works. अब मैं आपको बताता चलूँ कि मैंने इस चैनल के ऊपर बहुत ज़्यादा डिटेल से वीडियोस बनाई हुई हैं जिसमें मैंने आपको डिटेल से टिप्स शेयर की हुई हैं कि आपने Erasmus Mundus scholarship को किस तरह हासिल करना है, और बहुत ज़बरदस्त किस्म की मैंने उसके ऊपर वीडियोस बनाई हुई हैं कि आपने मोटिवेशन लेटर्स किस तरह लिखने हैं, रिकमेंडेशन लेटर्स किस तरह लिखने हैं, टिप्स क्या हैं। तो अगर आप वो वीडियोस जाके देखेंगे, टू बी ऑनेस्ट आपके लिए वो काफ़ी हेल्पफुल होंगी, काफ़ी डिटेल से इंफॉर्मेशन आपके साथ मैंने शेयर की हुई है। अगर आप उस टिप को फॉलो करें डेफिनेटली आपको ये scholarship मिलेगी। सो इंशाल्लाह मेरी मुलाकात होगी आपके साथ दोबारा किसी नई वीडियो में। तब तक आप इस चैनल को सब्सक्राइब करें क्योंकि मैं मज़ीद इस तरह की ज़बरदस्त किस्म की वीडियोस आपके साथ शेयर करता रहूँगा, और आप अपने दोस्तों के साथ शेयर भी करें ताकि आप साथ अप्लाई करें। साथ अप्लाई करेंगे तो भाई आप एक अच्छे तरीके से अप्लाई कर पाएंगे। Sharing is caring for sure and sharing actually helps in getting the scholarship, trust me. अगर आप इस चीज़ पर भरोसा करें तो इंशाल्लाह मेरी मुलाकात होगी आपके साथ दोबारा किसी नई वीडियो में। अगर आपको कोई क्वेश्चन है कमेंट कर लें, चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, और फिर मैं आपको दोबारा मिलूँगा। तब तक अपना ख्याल रखिए, टेक केयर, अल्लाह हाफिज़ and have a good day.